हेलो फ्रेंज एसर डिजिटल स्कूल में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में सीखेंगे अस्वक चक्र के 24 तीलियों का अर्थ हिंदी में इसकी 24 तीलिया मनुष्य के 24 गुनों को दर्शाने का काम करती है इन 24 गुनों को धर्मार्ग भी कहा जाता है अगर देश के सभी नागरिक इन 24 गुनों को अपना लें तो देश को उन्नती करने से कोई नहीं रोक सकता है इसी वज़े से 1947 में हमारे नीती निर्मताओं ने अस्वक चक्र को राष्ट्रिय धोज में इस्थान दिया था साया सन्यमित जीवन जीने की परेणना देती है आरोगे निरोगी जीवन जीने के लिए परेणित करती है सान्ती देश में सान्ती वेवस्ता कायम रखने की सला त्याग देश एवं समाज के लिए त्याग की भावना का विकास सील व्यक्तिकत सोभाव में सीलता की सिक्छा सेवा देश एवं समाज की सेवा की सिक्छा छमा मनुष्य एवं प्रानियों के परती छमा की भावना प्रेम देश एवं समाज के परती प्रेम की भावना मैत्री समाज में मैत्री की भावना बंधूत्व देश प्रेम एवं बंधूत्व को बढ़ावा देना संगठन राष्ट की एकता और अखंडता को मजबूत रखना कल्यान देश वा समाज के लिए कल्यान कारी कारियों में भाव लेना समरिद्धि देश एवं समाज की समरिद्धि में योगदान देना उध्योग देश की अधोगिक परगती में सहायता करना सुरक्षा देश की सुरक्षा के लिए सदेवत यादाना नियम नीजी जिन्दगी में नियम से परताओ करना समता समता मुलक समाज की स्थाफना करना अर्थ धान का सदियोग करना नीती देश की नीती के परती निष्ठा रखना नियाए सभी के लिए नियाए की बात करना सहकारे आपस में मिल जुलकारे करना करताव्य अपने करताव का इमांदारी पालन करना अधिकार अधिकारों का दुरुपयोग न करना बुद्धी मता देश की समरिद्धी के लिए सयंका बौधिक विकास करना अगर वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो का लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि अगली वीडियो जब भी है सबसे पहले आपको मिले तब तक अपने ख्याल रखें धान्यवाद